जय हिंद साथियों। मध्य प्रदेश सरकार ने छात्रों के लिए ओपन बुक एग्ज़ाम कराने का फैसला लिया है। जब से ये फैसला हुआ है, जब से छात्रों के मन में नए नए सवाल पैदा हो रहे हैं, वे अपने भविष्य के प्रति चिंतित हैं। छात्र चाहते हैं कि उनकी एग्ज़ाम किस प्रकार से हो, इसके बारे में सरकार खुलासा करे और कब होगी इसका निर्णय भी सरकार जल्द से ले ले। लेकिन ऐसा होते हुए नहीं दिख रहा है, क्योंकि वर्तमान समय में मध्य प्रदेश में अधिकतम जिलों में लॉकडाउन लगा है और इसकी अवधि को भी सरकार ने बढ़ा दिया है। लेकिन मैं सभी छात्रों से अनुरोध करता हूँ कि आप लोग ऐसे समय में धैर्य बनाकर रखें। इस महामारी का सामना हम सभी को एकजुट होकर करना है। इसके लिए आप लोग प्रण ले कि आप लोग अपने घर पर महामारी के लिए जिस प्रकार का जो भी सुधार का प्रयास हो सकता है वो आप लोग करेंगे। जितने भी इतिहास सरकार ने दिए हैं उसको मानेंगे और घर से बाहर तभी निकलेंगे जब आपको ज़्यादा ज़रूरत होगी। सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करेंगे, मास्क लगाएँगे, सैनिटाइजर का प्रयोग करेंगे। लेकिन इसके अलावा आपके मन में जो सवाल पैदा हो रहा है उसका जवाब भी आपको मिलना चाहिए। तो मैं सवाल का जवाब इस प्रकार से आपको देना चाहता हूँ कि जो भी मेरे सोर्स हैं उसके माध्यम से मुझे पता चला है कि वर्तमान समय में मई का महीना आपका पूरा, मुझे ऐसा लगता है कि लॉकडाउन से निकलेगा। शिक्षाविद से भी मेरी बात हुई है, विश्वविद्यालय के लोगों से भी मेरी बात हुई है, उनका कहना है कि मई का महीना आप लोगों का निकलेगा, उस समय निर्णय नहीं हो पाएगा या एग्ज़ाम नहीं ले पाएँगे, लेकिन मई के आखिरी में या जून के फर्स्ट वीक में आप लोगों की ओपन बुक एग्ज़ाम होगी। इसके पश्चात जल्द ही आपका जून के एंड तक आपका रिजल्ट आएगा। इसमें सर्वप्रथम थर्ड ईयर के जो छात्र हैं उनकी एग्ज़ाम जल्द ली जाएगी, लेकिन उसके पश्चात फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर के छात्रों की भी एग्ज़ाम ली जाएगी। आप सभी को धैर्य बनाकर रखना है। आप लोगों को ऐसे समय में अगली क्लासों के लिए या आपके आने वाले भविष्य की जो भी आप लोग तैयारी कर रहे हैं पढ़ाई के रूप में, उसे आपको करना है। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।